दोस्तों नमस्कार, my advice place channel में आपका स्वागत है।
मेरा नाम है सलमान और मैं हूँ S S soda machine manufacturing company Ahmedabad Gujarat से। और हमारे कस्टमर आए हुए हैं, कहाँ से आए हैं सर आप?
उदयपुर, उदयपुर राजस्थान,
उदयपुर, उदयपुर राजस्थान से आप आए हैं। क्या नाम है सर जी आपका?
नरेश नागदा।
नरेश जी जो है उदयपुर राजस्थान से इतना लॉन्ग जर्नी करके अहमदाबाद गुजरात आए हैं सर। तो सर उदयपुर से कितनी किलोमीटर दूरी पर ये हमारा शहर आपको पड़ा सर? कितने? दो सौ सत्तर किलोमीटर दूर आप आए, कार लेके अपनी आए हैं।
दो सौ
ये sugar cane machine three zero four model आपने बुकिंग करवाया है सर, अभी ले लिया आपने, बुकिंग कर परचेस किया आपने।
ले लिया,
तो सर कैसा लगा आपको इसका परफॉर्मेंस?
अच्छा लगा,
अच्छा परफॉर्मेंस लगा, उसी लिए आपने मशीन बुकिंग करवाया। तो हमारे व्यूअर्स को भी हम दिखाएंगे कि ये शुगर केन जूस मशीन में से कैसा रिजल्ट निकलता है, कैसा जूस निकलता है और इसको हम पीलिंग करके डालते हैं तो क्या रिजल्ट निकलता है। ये हमारे पास पीलर भी है जिसको हम शुगर केन पीलर बोलते हैं। पीलर का मीनिंग ये होता है कि ऊपर जो ये कचरा रहता है, ये आप देख सकते हो ऊपर जो ये मट्टी लगी हुई रहती है, जैसे हम गन्ना परचेस करते हैं तो इस तरह से हमको बाजार से गन्ना मिलता है। तो उस गन्ने को जो है हम इसमें पीलिंग करते हैं, ठीक है। इस तरह से मशीन को ऑन करना रहता है और यहाँ से मैं डाल रहा हूँ, आप देखेंगे ये देखिए यहाँ से यहाँ से जो है कचरा निकलना स्टार्ट हो गया है, देखिए आप। और ये जो है एकदम क्लीन हो गया है। ये देखिए डिफरेंस देख सकते हैं आप, ये क्लीन नहीं हुआ है और ये क्लीन हो गया है। इतना मैंने डाला तो इतना क्लीन हुआ है, ठीक है, क्लीन हो गया है गन्ना, ठीक है। जो मशीन आप लेते हो शुगर केन क्रशर, तो हमारे हिसाब से आपको पिलर भी खरीदना चाहिए क्योंकि ये जो है प्रॉपर आपके गन्ने को क्लीन कर देता है। देखिए ये ऊपर का जो है कचरा निकल चुका है और हमारे ग्राहक जो आए हैं वो बताएंगे कि ये ये सर डायमंड कटिंग जो रोलर है उसको थोड़ा सा फील करके बताइए कि क्या है सर, क्वालिटी है सर,
क्वालिटी है,
कैसा कटिंग वगैरह कैसा है?
शानदार है,
शानदार है। मशीन की फिनिशिंग कैसी लगे सर आपको?
बढ़िया लगी है।
बढ़िया फिनिशिंग लगी। और आप यहाँ पर अब हमारा बताएंगे मशीन के बारे में बात हो गई सर, गन्ना हमारे वहां पर क्या प्रति केजी में मिलता है आपके वहां पर? शुगर केन
अभी लिया नहीं है,
अभी लिया नहीं, आइडिया नहीं है, फर्स्ट टाइम आप बिजनेस कर रहे हैं। तो हम थोड़ा सा आपको बताते हैं सर कि हमारे यहाँ पर जो है वो अगर नॉर्मल क्वांटिटी में हम परचेस करते हैं ना तो दस रुपए प्रति केजी में मिलता है और एक किलो में से यहाँ तकरीबन छह सौ साढ़े छह सौ एम एल सात सौ एम एल तक जूस निकल जाता है।
दस रुपये प्रति
वो गन्ने के ऊपर डिपेंडेंट करता है क्योंकि गन्ना जो है वो उसमें आपका जितना जूस होगा उसको मैक्सिमम हमारी मशीन जो है निकाल देगी आपकी, कि ये परफॉर्मेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
हाँ।
देखिए दोस्तों, हम हमारे कस्टमर को लाइव डेमो करके दिखा रहे हैं कि ये एक किलो शुगर केन स्टिक है, आप देख सकते हो यहाँ पर, यहाँ से लेके यहाँ तक का एक किलो गन्ना है। ये एक किलो गन्ने में से कितना जूस निकलता है वो हमारे कस्टमर ने हमको पूछा है और लाइव डेमो करके दिखा रहे हैं ताकि आप यहाँ पर देख सकें वीडियो में कि ये एक किलो गन्ने में से कितना जूस निकलता है। तो कस्टमर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से डेमो हो रहा है तैयार। तो देखिए अब आपको दिखाएंगे, ये छन्नी रख रहे हैं यहाँ पर हम, इसको स्टार्ट कर रहे हैं और ये शुगर केन स्टिक हमने एंटर किया है और ये जूस होना आना स्टार्ट हो गया है, बराबर। गन्ने की क्वालिटी के ऊपर उसकी क्वांटिटी डिपेंड करती है दोस्तों। गन्ने के अंदर जितना जूस होगा उतना हमारा मशीन जो है वो निकाल के दे देगा। Depend your sugar cane stick. Sugar cane के अंदर जूस जो है वो मालिक भरते हैं, ठीक है, और उसमें जितना जूस होगा उतना निकल जाएगा। ये आप देख सकते हो कि ये इसका वेस्ट जो है उसके अंदर कोई जूस दिख नहीं रहा है। कोई जूस दिख रहा है सर?
नहीं, कुछ नहीं
अब इसको भी, ये वेस्ट का भी हम वजन करके आपको बाद में दिखाएंगे कि कितना इसका वेस्ट का वजन है। ये वेस्ट यहाँ पे रखा हुआ है, देखिए आप, इसी का पूरा जूस आ गया है। अब ये जूस का वजन कर रहे हैं हम कि इसका वजन कितना हो रहा है। ये रख रहा हूँ इसका, तो इसका भी वेट आपको माइनस कर देते हैं, इसमें रख के बता देते हैं। नौ ग्राम है, ये जीरो हो गया, ठीक है। और इसमें हम जूस डाल रहे हैं। ये आपके सामने है रिजल्ट, छह सौ सत्तावन ग्राम नेट जो है जूस निकला है, ठीक है। अभी मैं आपको एम एल भी माप के दिखा दूंगा। अब मैं आपको इसका वेस्ट जो रहता है कचरा, उसका वजन करके आपको दिखाता हूं कि ये कचरे का वजन कितना है। ऐसे आएगा नहीं, ये, ये इसमें डाल देते हैं, ठीक है, और इसको पहले माइनस कर देते हैं। देखिए अभी मैं इसको जीरो कर रहा हूं, ये मैंने जीरो किया हुआ है और ये कचरा जो अब इसमें डाल देता हूं मैं, ताकि हमको पता चले इसका कितना वजन हो रहा है। ये देखिए तीन सौ तेरह ग्राम ये कचरे का वजन है, ठीक है। ये इतना कचरा निकला है इसमें से और इतना जूस निकला है, और बाकी ये कचरा निकला है इसमें से, ठीक है। बाकी मशीन ने तो कुछ खाया ही नहीं, जो आपने दिया उसको उसने वापस दे दिया। देखिए ये ये एम एल मेजरमेंट है, ठीक है। इसमें मैं आपको माप के दिखाऊंगा कि कितने एम एल आपका जूस निकला है। सर आप देख सकते हो कितने एम एल जूस है, कितना है?
कितना बता दो।
दो सौ है सर, नेट दो सौ है।
दो सौ है,
ये दो सौ एम एल एक का, दो सौ एम एल का एक ग्लास, ठीक है। ये ग्लास जो है दोस्तों ढाई सौ एम एल से बड़ा है। अभी इसमें दो सौ एम एल हमने जूस डाला है, ठीक है। देख लीजिए सर कितना एम एल है, दो सौ, दो सौ, दो सौ कितना हो गया सर?
दो सौ, चार सौ,
ये चार सौ एम एल जूस हो गया। दो सौ दस है, देखिए सर
हाँ दो सौ दस है।
छह सौ दस एम एल जूस निकला है सर।
ये आपके सामने है रिजल्ट। तीन ग्लास भरे जा सकते हैं इजीली। बताइए हमारे व्यूअर्स को कि क्या है गन्ने का जूस की क्वालिटी।
बेस्ट है।
बेस्ट है सर। आपने आपको कैसे पता चला कि हमारी कंपनी जो है शुगर कैन की मशीन सेल करती है?
यूट्यूब पे देखा था हमने,
यूट्यूब पे आपने वीडियो देखा था, यूट्यूब पे वीडियो पे हमने दिखाया हुआ है कि सर हमारा जो मशीन है वो एक किलो गन्ने में से तीन ग्लास बना देगा, यही हमने बताया।
बताया
यहाँ पे प्रैक्टिकल आपको डेमो करके बताया, तो क्या ये सच है?
सच है,
आप हमारे व्यूअर्स को बता सकते हैं कि ऑनलाइन वो बुकिंग करवा सकते हैं हमारी कंपनी पे, ट्रस्ट किया जा सकता है।
करवा सकते हैं, किया जा सकता है।
जो चीज यूट्यूब वीडियो में हम दिखाते हैं दोस्तों, वही चीज यहाँ पर लाइव भी आपको करके दिखाई है हमारे ग्राहक को। हमारी कंपनी फैक्ट बोल के बिजनेस करती है। हमने पहले भी यूट्यूब पे बताया कि एक किलो गन्ने में से तीन ग्लास बनेगा तो तीन ग्लास बना है, ठीक है।
तीन गिलास बने
छह सौ से लेके सात सौ एम एल तक जूस निकल सकता है। जूस की क्वालिटी और जूस, उसका कालापन, उसका पीलापन सारा डिपेंड करता है आपके गन्ने के अंदर जूस कैसा उसमें है, आपके गन्ने की क्वालिटी कैसी हो, फ्रेश गन्ना है, जाड़ा है, उसके अंदर जूस मीठा है, कौन सी जमीन में से पक्का है, ये वो सारी बातें होती हैं। जब आप ये बिजनेस को स्टार्ट करेंगे तो धीरे धीरे आपको पता चल जाएगा और आपको नॉलेज हो जाएगा कि आपको कैसा शुगर केन स्टिक परचेस करना चाहिए, ठीक है।
हो जाएगा,
शुगर केन दो रुपए किलो से लेके दोस्तों बीस रुपए किलो तक शुगर केन गन्ना जो है बाजार के अंदर, मार्केट के अंदर मिलता है। हम जब होलसेल में परचेस करने जाते हैं तो अप्रोक्स पांच से छह रुपए, दस रुपए में हमको एक किलो गन्ना पड़ता है। अभी हम दस रुपए प्रति केजी खरीद के लाए हैं गन्ना, उसमें से तीन ग्लास बनाए, यानी एक ग्लास सर अप्रोक्स जो है वो कितने में पड़ा, तीन रुपए तैंतीस पैसे के अप्रोक्स जो है एक ग्लास गया, ठीक है हमारा, क्योंकि हमारा दस रुपए के अंदर तीन ग्लासेस बनाए, उसमें हम अगर बर्फ डालते हैं तो फिर बन जाएगा हमारा पांच ग्लास, क्योंकि हर कोई बर्फ डाल के सेल करता है, ठीक है।
बना तीन रुपये तीन गिलास
तो जब बर्फ आधा आधा डालते हैं, हम भी गन्ना बाजार में पीने के लिए जाते हैं तो लोग पहले बर्फ डालते हैं फिर जूस डालते हैं। तो दो सौ एम एल का ग्लास होता है, उसमें से क्या है पचास ग्राम तो बर्फ डाल दिया जाता है, डेढ़ सौ एम एल हमको जूस डाल दिया जाता है। और डिस्पोजेबल ग्लास की कीमत होती है तीस पैसे, उसमें हमारा जूस डल जाता है तकरीबन दो रुपए का, तो दो रुपए तीस पैसे हो गए, बर्फ हो गया बीस पैसे का, ढाई रुपए का ग्लास घर में पड़ता है सर। तो क्या ये कैलकुलेशन सही है सर?
सही है।
ढाई रुपए का ग्लास हम सेल कर सकते हैं इजीली दस रुपए में।
दस दस रुपये दस रुपये में,
अगर दिन के अंदर हम सिर्फ समझिए कि दो सौ ग्लास ही सेल कर रहे हैं, है ना, और दस रुपए का एक गिलास अगर हम दो सौ गिलास सेल करेंगे तो कितना व्यापार हो गया हमारा, दो हजार रुपए का, है ना।
हाँ, दो सौ दो हज़ार रुपये
दो हजार का व्यापार हो गया, उसमें हमारा प्रॉफिट कितना बन जाएगा, इजीली पंद्रह सौ रुपए प्रॉफिट बन जाएगा, पांच सौ रुपए की लागत लगेगी। तो भाई आप ये मशीन को खरीद सकते हो पचास हजार रुपए के अप्रोक्स इन्वेस्टमेंट से, आप जो है प्रतिदिन पंद्रह सौ रुपए प्रॉफिट वाली बिजनेस जो है स्टार्ट कर सकते हैं आप।
पंद्रह सौ रुपए रोजाना कमा के देगा। एक महीने में मशीन की कीमत निकल गई, उसके बाद जितना भी पैसा मिल रहा है वो पूरे पूरा प्रॉफिट है। तो ऐसा ही प्रॉफिटेबल वाला बिजनेस कीजिए जैसे हमारे सर स्टार्ट कर रहे हैं। सर पूरा पता बताइए ताकि फ्रेश और हाइजेनिक और इस जमाने के लेटेस्ट मशीन में से निकला हुआ जूस आपके वहां पर रहने वाले लोग भी आपके वहां पर आके पिए और इसका बेनिफिट उठाएं। सर क्या पता है आपका?
उदयपुर में Nagda restaurant, Pratap Pratap Nagar,
Nagda restaurant, Pratap Nagar, Nagda restaurant, Udaipur.
Udaipur,
तो दोस्तों अगर आप प्रतापगढ़ से हो तो नागदा रेस्टोरेंट में जाइए और S S soda machine manufacturing company का मशीन जो दिया हुआ है उसमें से जाके जूस पीजिए जो हेल्दी है, बेनिफिट वाला है और टेस्ट के अंदर नंबर वन है और हाइजेनिक रीत से आपको मिलेगा। क्यों sir?
airport road, Nagda restaurant,
हाँ, एयरपोर्ट रोड पे। तो हाइजेनिक रीत से आप इनको दोगे, हाइजेनिक यानी कि क्लीन, साफ सफाई से मिलेगा।
clean, साफ सफाई से मिलेगा,
साफ सुथरा गन्ने का जूस अगर पीना चाहते हो आप तो नागदा रेस्टोरेंट पे जाइए और दस रुपए में शुगर केन गन्ने का जूस का आनंद लीजिए। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे इंशाल्लाह। नए नए वीडियो हमारे आते रहते हैं शुगर केन मशीन के रिगार्डिंग। ये हमारे कस्टमर इतनी दूर से आए। एक बात और पूछेंगे सर, इंस्टेंट डिलीवरी मिला क्या? मशीन आपका रेडी हो गया?
रेडी हो गया।
आपने यहाँ पर आए, आपको कितनी वेरायटी देखने मिली?
बहुत सारी वेराइटी है,
बहुत सारी वेरायटी देखने के लिए मिली। कंपनी कैसा लगा सर हमारा?
शानदार लगा, बढ़िया लगा,
हमारे कंपनी के एम्प्लॉयज ने आपसे किस तरह से बात की सर?
बढ़िया बढ़िया बात, अच्छा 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 रहा,
व्यवहार कैसा रहा हमारे यहाँ? अच्छा व्यवहार रहा, आपको सही से समझाया गया, टोटल सेटिस्फेक्शन है।
समझा, टोटल सही।
और आपको क्या लग रहा है सर, यहाँ पर आना चाहिए या फिर ऑनलाइन भी बुकिंग कराए तो आपको ट्रस्ट है?
ऑनलाइन भी आप करा सकते हैं आप।
ऑनलाइन भी करा सकते हैं। और हमारे सर ही दूसरी मशीन जल्दी बुक कराने वाले हैं, शुगर कैन विथ कूलिंग वाली। आप भी बुकिंग करवाइए दोस्तों, सीजन आने वाला गर्मियों का, सीजन से पहले सीजन की तैयारी करनी चाहिए, वही अकलमंदी है। तो जल्दी से अपनी मशीन बुकिंग कराइए, फोन कीजिए नीचे दिए गए नंबर्स पे ताकि आपकी मशीन के बारे में आपको पूरी जानकारी हासिल हो सके। नीचे जो नंबर दिए गए उस नंबर पर सुबह दस बजे से लेकर शाम को छह बजे तक हमारे कॉल सेंटर डिपार्टमेंट ऑन रहते हैं। मंडे टू सैटरडे आपको पूरी रिप्लाई मिलेगी। व्हाट्सएप पे भी आप मैसेज डाल सकते हैं। इसी तरह इसे हमारे दूसरे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching.